ओम शांति। आज 9 नवंबर 2023 है। आज का Slogan बता रहा है सच्ची सेवा करने की विधि, और वो विधि है अपने आप को दिव्य आईना बनाना। तो दिव्य आईना हम अपने आप को कैसे बना सकते हैं, आइए आज के Slogan से जानते हैं। स्वयं को ऐसा दिव्य आईना बनाओ जिसमें बाप ही दिखाई दे, तब कहेंगे सच्ची सेवा। अगर किसी आम स्थान पर जहाँ पर लोगों का आना जाना रहता है, वहाँ पर एक बहुत बड़ा सा आईना रख दिया जाए तो निश्चित रूप से जो लोग आना जाना कर रहे हैं वे सब उस आईने पर अपने प्रतिबिंब को अवश्य ही देखते हुए जाएंगे और आएंगे। क्यों उस आईने के पास जाकर के अपने प्रतिबिंब देखते हैं सभी लोग? क्योंकि आईने को देखने से ही अपने असलियत का साक्षात्कार होता है, अपने वास्तविकता को स्पष्ट रूप से देख पाते हैं। परंतु अगर आईने में धूल जमे हुए हो, आईना साफ ना हो, आईना शक्तिशाली ना हो, तो उस आईने में कोई भी अपने आप को देख नहीं सकेंगे और उसके पास जाकर के अपने प्रतिबिंब को स्पष्ट रूप से देखने की कोशिश भी व्यर्थ हो जाएगा। इसीलिए बाप दादा ने आज के Slogan में हम सबको दिव्य आईना बनने की बात कही है। दिव्य आईना वो आईना है जिसमें सभी मनुष्य आत्माएं अपनी वास्तविकता को, अपने असलियत का साक्षात्कार, अपने वास्तविकता को इस दिव्य आईने से देख सके। यही सच्ची सेवा होगी, क्योंकि सेवा माना वही है जब खुद का परिवर्तन कर सके, लोग अपने आप को, अपनी कमी कमजोरी को परिवर्तन कर सके। तो दिव्य आईना हमें कैसे बनना है? दिव्य आईना बनने के लिए सबसे पहले हमें अपने असलियत में, हमें अपने वास्तविकता के उस स्वरूप में स्थित होना होगा। वास्तविकता यानी अपनी असलियत में स्थित होना, अर्थात अपने सत्य स्वरूप में, पवित्र स्वरूप में स्थित होकर के दिव्यता का स्वरूप बनना। जब हम अपने सत्य स्वरूप में स्थित होते हैं तो हमारे चरित्र बिल्कुल आईने के समान क्लीन एंड क्लियर हो जाते हैं, स्पष्ट हो जाते हैं। और साथ ही साथ हमारे अंदर जमे धूल रूपी जो कमी कमज़ोरी है, उन कमी कमज़ोरी को हम भरते जाए, समाप्त करते जाए तो आईना क्लीन एंड क्लियर होती जाएगी। और साथ ही साथ बाबा की श्रीमत को हम आज्ञाकारी बन करके उसी अनुसरण करते रहेंगे तो हम धारणा स्वरूप बनेंगे और उसी धारणा स्वरूप से हमारी आईना शक्तिशाली और एक्यूरेट बन जाएंगी। और ऐसे दिव्य मूर्त चैतन्य आईना जब हम बनेंगे तो जो भी आत्माएं हमें देखेंगे तो बाप दादा स्पष्ट नज़र आएंगे। अपने आप की कमी कमज़ोरियों को इस दिव्य आईने को देख करके भर सकेंगे, उसे निकाल सकेंगे। यही सच्ची सेवा है। ओम शांति।